नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
कुछ और प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर जो कि प्रतिच्छेदी रेखाओं पर आधारित हैं। और पहला प्रश्न हमें यहाँ दिया गया है कि यदि पी क्यू आर बराबर पी आर क्यू है तो सिद्ध कीजिए कि क्यू एस, एक बार यहाँ पे जरा इसको अंकित कर लें, पी क्यू एस बराबर पी आर टी होगा, ये हमें सिद्ध करना है। तो इसको जरा हम लिख लेते हैं कि सिद्ध क्या करना है, सिद्ध करना है कि पी क्यू एस है वो बराबर हो जाएगा पी आर टी। तो यहाँ पे जो बाईं तरफ दिया गया पद है, जो सिद्ध करने वाला यहाँ पे कथन है, इसका बाईं तरफ दिया गया पद पी क्यू एस है। और आप देख सकते हैं कि पी क्यू एस का मान जो है 180 माइनस पी क्यू आर के बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों मिलकर के रैखिक कोण का युग्म बना रहे हैं, या फिर आप कह लीजिए कि एक ऋजु कोण बना रहे हैं। तो ऋजु कोण का कुल योग 180 डिग्री है और अगर आप पी क्यू एस को निकालना चाहें तो आप क्या लिखेंगे, 180 में से पी क्यू आर को घटा करके। तो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ कि इसका कारण ये है कि ये दोनों मिलके बना रहे हैं रैखिक कोण युग्म, ठीक है। इसके बाद देखिए आपके पास 180 माइनस, अब पी क्यू आर का तो मान पी आर क्यू के बराबर प्रश्न में ही दिया गया है, तो यहाँ पे हमने उसको प्रतिस्थापित कर लिया कि क्यू आर जो है वो पी आर क्यू के बराबर दिया गया है। और अब आप जरा एक बार इस बात को ध्यान दीजिए कि बिंदु आर पे यहाँ पे क्या हो रहा है।
तो आप 180 की जगह बिंदु आर पे ये रैखिक कोण का युग्म लिख सकते हैं, जो कि है P R Q plus P R T ठीक है? क्योंकि इन दोनों ही कोणों का योग 180 डिग्री होगा। और आप जब इसका कारण लिखेंगे तो वो ये है कि बिंदु आर पर ये रैखिक कोण युग्म बना रहे हैं, ठीक है? और अब आप अगर यहाँ पे ब्रैकेट खोल देंगे तो देखिए P R Q plus P R T minus P R Q आएगा और ये और ये आपस में कैंसिल होके पी आर टी के बराबर होगा, जो कि दाईं तरफ़ दिए गए पद के बराबर है और हम कहेंगे कि सिद्ध हो गया। ये प्रश्न अगर परीक्षा में आया तो कम से कम तीन अंकों का होगा, मगर बहुत ही सरल, बहुत ही सीधा प्रश्न है। बस आपको अपनी जो बेसिक बातें हैं वो ध्यान रखनी है, जो आधारभूत आपके पास जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हुए, दी गई आकृति में यदि x प्लस वाई बराबर y, w प्लस z है तो सिद्ध कीजिए कि AOB एक रेखा है। अब यहाँ पे आप AOB एक रेखा कैसे सिद्ध कर सकते हैं कि AOB रेखा के एक तरफ़ आने वाले जो भी हमारे पास ये कोण है, इनका मान 180 डिग्री हो जाए। तो चाहे आप x प्लस वाई को 180 सिद्ध कर दीजिए, चाहे आप w प्लस z को 180 सिद्ध कर दीजिए, आपका काम बन जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या लिख लेते हैं कि आकृति के अनुसार, आकृति के अनुसार आप देख सकते हैं कि जो ये सारे कोण हैं ये मिल करके एक संपूर्ण कोण बना रहे हैं जिसका मान 360 डिग्री होगा। अब प्रश्न के अनुसार x प्लस वाई और w प्लस z का मान बराबर दिया है तो w प्लस z की जगह भी मैंने x प्लस वाई लिख दिया और इस तरह से मुझे मिल गया कि दो बार x प्लस वाई का मान 360 डिग्री के बराबर है और अगर मैं दो से यहाँ पे भाग दे दूं तो x प्लस वाई का मान 180 डिग्री के बराबर हो जाएगा। और इससे हमें क्या पता चला कि AOB रेखा के एक तरफ बनने वाला ये जो युग्म है इसका योगफल 80 है, यानी कि ये एक रेखा है। क्योंकि अगर आपके पास दो कोण हैं जो कि आसन्न कोण हैं और उनका योगफल 180 डिग्री है तो उन दोनों रेखाओं की जो विपरीत भुजाएं होंगी, जो भुजाएं उभयनिष्ठ नहीं हैं, वो भुजाएं क्या बनाएंगी? एक रेखा बनाएंगी। तो इसलिए AOB एक रेखा हो गई। आइए अगले प्रश्न की ओर ध्यान दें। दी गई आकृति में POQ एक रेखा है, किरण OR रेखा PQ पर लंब है। लंब होने का मतलब कि ये कोण 90 डिग्री है। किरण OP और OR के बीच OS एक अन्य किरण है। सिद्ध कीजिए कि ROS का मान इतना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जो ये कथन हमें सिद्ध करने को दिया गया है, इसका बाईं तरफ वाला पद जो है वो ले लेते हैं, यानी कि ROS, और इसका मान इस तरह से प्रतिस्थापित करते जाएंगे कि हमें जो दाईं तरफ वाले पद हैं वो मिलते जाएं। तो सबसे पहले तो आप देखिए कि ROS यहाँ पे जो हमें कोण दिया गया है इसका मान है क्या। तो आकृति से ही हम लिख सकते हैं कि ROS जो है वो हो जाएगा QOS minus ROQ, ठीक है। और आप ये भी लिख सकते हैं कि QOS minus ROP, क्योंकि ROP और ROQ आपस में बराबर हैं। तो ये तो हमने आकृति से बात लिख ली और दूसरी वाली बात भी हमने आकृति से ही लिख ली। अब देखिए QOS में से आपने ROP घटाने की बात करी और आपको यहाँ पे ROS मिल रहा है, मगर आपको जो यहाँ पे सिद्ध करना है उसमें आपको ROS की आवश्यकता नहीं है, ROP की आवश्यकता नहीं है, आपको POS की आवश्यकता है। इसलिए आप क्या करिए कि फिर से इस ROP को ROS और SOP के योगफल के रूप में लिख लीजिए। मैं एक बार पुनः दोहरा देती हूँ कि यहाँ तक मैंने क्या पद किए। सबसे पहले हमने बाईं तरफ वाला पद उठाया और उसका सीधा सामान यहाँ पे आकृति को देख के लिख दिया, जो कि हो गया QOS में से ROQ को घटाना। ROQ जो है वो ROP के बराबर है तो वो प्रतिस्थापन कर दिया, और ROP को फिर हमने दो इन कोणों के योगफल के बराबर लिख दिया, क्योंकि हमें जो उत्तर चाहिए उसमें ROP या ROQ का इस्तेमाल नहीं है बल्कि POS का इस्तेमाल है। अब यहां से आप देख सकते हैं कि ROS का मान हमें मिला QOS minus ROS minus POS। अब दोनों तरफ अगर आप ROS को योग कर देंगे तो क्या होगा, आपके पास ये वाले पद कट जाएंगे। तो दो गुना एंगल ROS हो जाएगा angle QOS minus angle POS, और अगर हम दो से भाग कर देंगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके की स्थिति आ जाएगी, जो कि बिल्कुल वही कथन है जो सिद्ध करने को दिया गया। तो ROS का मान हो गया आधा किस चीज का, QOS और POS के अंतर का, जो कि सिद्ध हो गया।